कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। भारत का पहला विदेशी पार्क कहाँ शुरू किया गया? मुंबई में, दिल्ली में, उड़ीसा में या फिर असम में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मुंबई में। सर को हिंदी में क्या कहते हैं? अध्यापक, गुरुदेव, महोदय या अध्यापिका? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महोदय। महोदय सर को हिंदी में कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है, किस देश में बर्फ से बिजली तैयार की जाती है? भारत में, जापान में, चीन में, फिर अमेरिका में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चीन में। चीन में बर्फ से बिजली तैयार की जाती है। Next question, question number four है, चीन का कौन सा मोबाइल इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकता है? वीवो का, ओप्पो का, एमआई का या फिर सैमसंग का? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एमआई का। एमआई का फ़ोन इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, राहुल गांधी कितने साल के हैं? इक्यावन साल, चालीस साल, अड़तीस साल या फिर साठ साल? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इक्यावन साल। राहुल गांधी इक्यावन साल के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कौन सा जीव अपने शरीर के बराबर भोजन करता है? केंचुआ, चींटी, मेढक या फिर मछली? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, केंचुआ। केंचुआ अपने शरीर के बराबर भोजन प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस देश में दो राष्ट्रपति हैं? पाकिस्तान देश में, भूटान देश में, भारत देश में या फिर सन मारिनो देश में? तो इसका जो सही आंसर है option number D, San Marino देश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है, MODI JI KE CHASME KI KIMAT कितनी है? तीस हज़ार रुपये, पैंतालीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये, अस्सी हज़ार रुपये। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पैंतालीस हज़ार रुपये। MODI JI KE CHASME KI KIMAT पैंतालीस हज़ार रुपये है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, मोदी जी के घड़ी की कीमत कितनी है? एक लाख नब्बे हज़ार रुपये, दो लाख रुपये, तीन लाख रुपये या दस लाख रुपए? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक लाख नब्बे हज़ार रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है? प्रधानमंत्री को, उपराष्ट्रपति को, गृह मंत्री को या फिर राज्यपाल को? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उपराष्ट्रपति को। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाने से पहले आपको बता दें कि इस वीडियो के अंत में आपको एक प्रश्न दिया जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। उस आंसर का जो विनर होगा उसका नाम जो है अगले वीडियो में यानी अगले दिन उसका नाम लिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम हेलीकॉप्टर किस देश के पास हैं? तो ग्रीक देश के पास, फ्रांस देश के पास, चीन देश के पास या टोक्यो देश के पास? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ग्रीक देश के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 है, कर्नाटक की राजधानी कहाँ स्थित है? मैसूर, चेन्नई, बेंगलुरु, भोपाल। तो इसका सही आंसर है option number B, Chennai. Karnataka की जो राजधानी है चेन्नई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 है, पद्म पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति या गृह मंत्री? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के द्वारा पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 14 है, अंतरिक्ष का शहर किसे कहा जाता है? कोलकाता, लखनऊ, मुंबई या फिर बेंगलुरु? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बेंगलुरु को अंतरिक्ष का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 है, पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? 4 महासागर, 5 महासागर, 8 महासागर या फिर 9 महासागर? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 5 महासागर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है, किस देश में पानी नहीं है? अफ्रीका में, वेटिकन सिटी में, पाकिस्तान में या वेनेजुएला में? तो इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी, यानी वेनेजुएला में। वेनेजुएला में पानी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 है, दिल पक जाना मुहावरे का अर्थ क्या है? अच्छा लगना, प्रेम न होना, अत्यंत पीड़ित होना, कष्ट पहुंचाना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अत्यंत पीड़ित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? पृथ्वी, तिथि, राशि या उपरोक्त सभी? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी राशि, तिथि और पृथ्वी ये तीनों ही स्त्रीलिंग शब्द हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाने से पहले यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। खैर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 है, सब्जियों का राजा किसे कहा जाता है? गोभी, मटर, गोभी, टमाटर, बैगन या प्याज? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बैगन। बैगन को सब्जियों का राजा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है, विश्व का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? अमेरिका में, चीन में, भारत में या सऊदी अरब में? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सही आंसर देने वाले का नाम कल आपकी स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अपने फ्रेंड सर्कल में इसे ज़रूर सेंड कर देना। चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।